सुप्रभात बच्चों, आज हिंदी व्याकरण की कक्षा में हम लोग निबंध लिखना सीखेंगे। बच्चों, निबंध का अर्थ है एक सूत्र में बंधी हुई रचना। निबंध में शब्द की सीमा बंधी हुई होती है। इसे लिखते समय बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे भाषा सरल व स्पष्ट हो, एक ही बात को बार बार ना दोहराया जाए, भाषा की शुद्धता का व विराम चिन्ह का ध्यान रखा जाए इत्यादि। इन सारी जानकारियों के बाद चलिए अब हम लोग ग्रीष्म ऋतु पर निबंध लिखते हैं। ग्रीष्म ऋतु। भारत में छह ऋतुएँ होती हैं। वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर। सभी की अपनी अपनी विशेषताएँ हैं। ये ऋतुएँ प्रकृति के नियमानुसार बदलती हैं। मई जून माह ग्रीष्म ऋतु के हैं। ग्रीष्म ऋतु के आरंभ होते ही सभी आम, तरबूज, आइसक्रीम आदि का आनंद उठाने लगते हैं। लोग सूती के हल्के वस्त्र पहनना पसंद करते हैं। पंखा, कूलर, एसी इत्यादि गर्मी दूर भगाते हैं। ग्रीष्म ऋतु किसानों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि कुछ अनाज व फल सब्जियां इसी ऋतु में पैदा होते हैं। ग्रीष्म ऋतु के अनेक लाभ होने के साथ साथ कुछ हानियां भी हैं। अधिक गर्मी पड़ने से पानी की कमी हो जाती है। गर्मी में लू लगने से पशु पक्षियों व मनुष्यों की मृत्यु तक हो जाती है। इन हानियों के बावजूद भी कड़ाके की सर्दी के बाद लोग इस ऋतु का स्वागत करते हैं। खासकर बच्चे इस ऋतु की प्रतीक्षा करते हैं, क्योंकि अधिक गर्मी होने से विद्यालयों में छुट्टियां हो जाती हैं और बच्चे अपने माता-पिता के साथ पहाड़ी स्थलों और अन्य जगहों पर घूमने जाते हैं और खूब मस्ती करते हैं। तो बच्चों, यही था ग्रीष्म ऋतु पर निबंध। आज की कक्षा में इतना ही। धन्यवाद।